हमारा हमने फिफ्ट चैप्र स्टार्ट पर रुखा था न्यूटन लाव फोर्स ठीक है न्यूटन लाव फोर्स में इससे पहले वारी लेक्चर में हमने न्यूटन के लाह के सभी टाइप्स बढ़े थे उसके उपर में जो कॉश्चन एक्जान सरी डेफिनिशन थी उनको आज हम एक्सेसाइज बढ़ते हैं एक कॉंस्टेंट फोर्स एक्ट मैं इससे पहले बता दू यहां पे कुछ ट्रम्स हम यूज करेंगे जिसे वी क्या है मारा फाइनल वेलोस्टी यू है हमारा इनिशल वेलोस्टी एस हमारा डिस्टंस है टी हमारा टाइम है एड एड आज हमें एक्विशन ओफ मॉसन यह जो इसकी बुक की में बिल्कुल स्टार्टिंग में प्रिलेमिनरी जो दे रखी है यह जो आप पहले से अलोर ग्लासेज में पहले बारे ग्लासेज में आप पढ़ते आ रहे हैं इन सब चीजों का तो एक्विशन ओफ मॉसन का यूज ह पर सेकिंड इन 6 सेकिंड एक कॉंस्टेंट फोर्स है एक बोडी पर एक्ट कर रहे है जिसका मास कितना है 20 ग्राम है एंड प्रोडूसे वेलोस्टी क्या है उसके साथ 27 सेंटीमिटर पर सेकिंड टाइमिंग लिया है 6 सेकिंड इफ दब बोडी वाज इनिशली एट रेस्ट अगर बोडी आपका इनिशली रेस्ट पोजिशन में है फाइंड तर फोर्स निकालना आपका फोर्स तो इनिशल वेलोस्टी मतलब अभी बताया इनिशल वेलोस्टी जो है हम उसको यू से डिनोट करते है फाइनल वेलोस्टी को डी से करते है तो इनिशल वेलोस्टी अप की जो फॉर्म है हमारे इस रिलेशन में डालेंगे हम वी इस इक्वल टू यू प्लस में फ्ट क्योंकि आपको कह चाहिए फोर सी चीक है तो वी डाला हमने 27 यू आपका जीरो था एफ और इंटो में टी की वैल्यू 6 एफ की वैल्यू निकाल ली एफ की वैल्यू आपके पास हागी 3y 9 by 2 9 by 2 cm per cm square क्योंकि f आपका एसलेशन है और m दे रखा आपको 20 ग्राम दे रखा है तो आपने कले एक formula बढ़ा था force force multiply mass multiply force is equal to mass multiply acceleration तो force निकाला था आपका तो mass और आपको acceleration चाहिए था तो ये सब कुछ हमने acceleration निकालने के लिए किया और इसमें M की और F की value डाल लेंगी तो 90 डाइन साफ के पास है इसका force आ गया a body of mass 50 kg is acted upon by a force of 5 newton एक body जो है जिसका weight कितना है mass कितना है 50 kg है एक force के साथ act कर रही है force कितना लग रहा है 5 newton how long will each take to attain a velocity of how will long तो मतलब time पूछा जा रहा है तो velocity क्या है 30 meter per second है तो आपके पास M mass दे दिया 5 kg ना sorry 50 kg and force P force ले रखा न पी से denote किया इसे पहले वाले question में हम इसको लिखते P equals to M multiply F तो पी आपका 5 newton force है F हमने क्या ले लिया acceleration ले लिया तो पी यह जो relation है हमार पास P equals to M F इसमें हमने value डला तो आपके पास acceleration की value आ गई और आपके पास initial जो velocity होगी U वो क्या है 0 और final velocity क्या दे रखिए 30 meter per second दे रखिए पर second तो आपने फरवई relation यूज़ किया वी इस इकवल टू यू पलस में F T वी इकवल टू यू पलस में F T वी की value डाल दी यू की value डाल दी और ये तो अमर पास यहां पर T क्योंकि हमर पास T लाना था तो हमर पास U भी है वी भी है और F हमने निक पाल लिया था तो हमर पास T आजाएगा ती आपके पास आगा 5 minutes next question है a mass of 10 kg is placed on a smooth horizontal table 10 kg mass जो के smooth horizontal table पर रखा है is attacked is acted upon by a force by of 96 newtons और उसके उपर एक force act कर रहा है कितने नूटन का 96 find the distance move by it force लगने के बाद जो weight था वो कितना move हुआ वो distance निकाल लिया आपको it in 10 seconds from rest rest position 10 seconds में कितना दूर चला गया तो M आपके पास दे रखा 10 kg force लग रहा P क्या देख रहा है आपके पास अभी S निकालना है तो हम S वाला formula लगाएं आपर ठीक है तो यह आपके पास M 10 kg है P force 96 newton है M चलो F हमने क्या ले लिया S relation ले लिया पहले हमने force वाला लगाया क्योंकि हमारे पास क्या नहीं है F नहीं है न तो force वाला formula लगाया force is equal to mass multiply S relation हमारे पास यहां पर हमने force की value डाल दी मास की भी डाल दी तो F की value आ गया S relation की है S हमने distance consider कर ली चीक है distance consider कर ली और यह आपके पास देखूं इनिशेल जो velocity है वो कितनी है 0 है time कितना है 10 seconds है तो time 10 seconds है तो हमने यह यह फॉर्मला हमारा यूज किया S is equal to 1 by 2 multiply F ठीक है और multiply time T का square यह फॉर्मला आपका है S is equal to U T पलस में 1 by 2 F T square ठीक है न यह यू 0 था हमारा इसके जैसे खतम हो गया और 1 by 2 F की value रही टी की value रही है ठीक है तो आपके पास 480 meter हो गया next question है आपके पास a body of mass 3 m kg is pulled along a smooth horizontal table by a constant force which is earned a velocity of v meter per second in 10 seconds okay एक body जिसका mass कितना M उसको pull किया गया along a smooth horizontal table पर by a constant force constant force के साथ which generate a velocity of जो velocity है उस time की वो भी है और timing T है from the rest position में तो find करना आपको magnitude of the force तो here initial velocity हमार पास क्या है zero है final velocity क्या है week time क्या है T एसा relation आपका F है तो हमने relation लिया V equals to U plus Ft आपके पास U initial velocity क्या है zero तो V is equal to zero plus Ft हमने F की value निकाल ले हमें क्या पूछा गया था force ही कुछा था find the magnitude of the force तो magnitude of the force force निकालते हो mass multiply में ऐसा relation तो हमें यहां से motion के जो formula है उनको याद रखना पड़ेगा और हमें वहां पर हमारे पास दूस चीज अविलिबल है कि क्या चीज हमारे देरा क्या निकालनी है उसके साब से में मापसे formula motion वाला formula यूज करना पड़ेगा एक तो वी इस इकवल टू आपके पास यह वाला रखा वैल्यू डालने के बाद हमारे पास F की वैल्यू आगए F के हमारा एसलेशन है हमें इस रिक्षिन में रखा फोर्स इस इकवल टू मास मल्टिप्लाइ एसलेशन है तो यह एम वी बाइटी है ठीक है नेक्स्ट कुश्चन है ए फोर्स ओफ वन फिप्टी न्यूटन मूव ए बोडी फ्रो ट्वेंटी सेवन मीटर फ्रों रेस्ट इन फोर फोर्स लग रहा है इतना एक बोडी के उपर जोकी 27 मीटर इतनी सेक्ट में 27 मीटर ट्रावल कर चुकि फोर्स इस इस पो दाफोर्स देन सीज एट एक्ट फाइंड दा रेजिदेंस रिक्वाइट तू रेडियूस दा बोडी तू दा रेस्ट इन इस तरी सेंटी मीटर तो फाइंड करना है रेजिदेंस फाइंड टागना है रिक्वाइट तू रेडियूस दा बोडी तू रेस्ट इन डिस्टंस ओफ थ्री मीटर की डिस्टंस तक लेजाने के लिए आपको कितना रेजिदेंस लगेगा वो चीज निकाल लिए ठीक है तो हमारे पास यहां पर इन आपके पास यहां यू भी है टाइम भी है डाल दिया तो क्या चीज मिसिंग आपकी एफ मिल जाएगा हुए तो एफ की वैल्यू यह देखो सब जीरो बन गया यह एट टीवान भाई एट इंटू में एफ तो हमने एफ को निकाल लिया एफ मेर पास मिल गया एट बाई थ्री मीटर पर सेकेंड स्केर अब हमने यूज किया वी इज इक्वल टू यू पलस में एफ टी वी इज इक्वल टू यू पलस में एफ टी ठीक है तो वी तो में निकालना था यू हमारे पास वैल्यू दे रखे थी जीरो एफ भी था और टी भी था टाइम है नाइन बाई टू सेकेंड और एसलेलेशन जो है मने उपर से निकाले तो 12 मिटर पर सेकेंड आपके की रेजिजटेंस कोछना था लेजिस्टेंस कोछना था उसका रेजिजटेंस के लिए और नि्यूोटन भी दर ऑइजिटेंस एंड एम्डी ऑफ द बोडी चीक हैार निूटन हमने एडीowment धनेमये माश ले लिया उफ दड़ बोडी चीक है तो पहले के से हम appeal के परस को सकते तो तोल्स कितना apply हो रहा था आपके पास 150 Newton हो रहा था तो टोल में से हमने जो हमना है उसको minus कर दिया अब effective force किसे निकालते हो M multiply में आप निकालते हो M multiply mass multiply में acceleration सब्सक्राइब तो यह 3 दर जाएगा आर को भी दर ले लिया तो एट एम पलस में 3 आर इक्वस्टो पॉर फिक्टे कर लिया इसको वहन दा फोर्स इस टू एक्ट जब आपका फोर्स इस करता है तो लेट हमने लिया कि म्यू जो है नहीं सोरी आर बीदा रिद्रेशन ले लिय लिया ठीक है जब आप फोर्स अपलाइग कर रहें उसके पर तो आर जो है हमने उसमें डिदेशन कंस्टर करिया इनिशल वैलोस्टी हमने निकाले थी आपके आपका कितना था इनिशल वैलोस्टी ट्वैल मीटर पर सेकंड और फाइनल वैलोस्टी क्या ले लिया जीरो कि म आपके पास कितना रहत रही है हमार पास एक फॉर्मॉला और है विसके रिक्वस्ट वैलोस्टी हमने भी कंसिडर कर रखा है जो कि हमने क्या लिया रखके जीरो है और इनिशल वैलोस्टी आपकी यू है जो हम निकाल चुके पीछे तो ट्वैल का स्केर डाव दिया एंट इनिकों में आ रहा है तो आपका जो रूस्टेंश था वह मने मान रखा था तो थो स्मों ने बुनीटेंस भी रिच्टेंश नहीं रिटेशण ले रखा था मैंतरे डिटेंश लियों ठीक है तो आपके पास यहासे आया की वैल्यों आटीटेंटेंट की 24 मीटर पर सेंटी स विसक्र स्क्राब्स क्या है लेकर सब्सक्राइब दकती तॉक्ति विए क्या है कि अब रिट्रेडिंग फॉर्स डे année फोस्किया है this सब्सक्राइब संटेब हो इस अब शन्सषंटा खहए लेकर संथ 10 काह मोस् 막 झान पूम और तो तो यहां पर हमने इसको आर कंसेटर कर रखा है M और 24 तो यहां से मैंने स्मॉल M की वैल्यू निकाल दी स्मॉल M की वैल्यू निकाल के मेरे को क्योंकि क्योंकि capital R आर कंसेडर के दाना तो मुझे तो capital R चाहिए न तो हमने यह equation number first में डाल दिया है equation number first में दिखा दू आपको यह थी हमारी 8 meter plus 3 R 8 M plus 3 R equals to 450 okay तो इसमें उठाके हमने आर के वैल्यू कूफ कर दी क्यां से आपके पास आर के वैल्यू सोल किया तो आर के वैल्यू कितने आगी 150 न्यूटन आगी तो हमसे क्या पूछा था आर ही पूछा था कि कितने उसके पाद आपके जो बोड़ी है वो 3 meter distance के उपर है जाए कितना force लगाने के बाद next question आपके पास the breaks of a 1000 kg car erect a force of 3000 newton एक 1000 kg वेट की कार है और उसके उपर 3000 newton force लग रहा है how long will it take to car to come to stop from velocity of 3 meter per second की एक जो कार है अगर उसकी velocity 3 meter per second है तो वो रुखने में कितना time लगेगे second point में how far will the car travel during this time और how far कितना इस time में car जो है जो मतले उपर वाले पोर्सन से हम जो time निकालेंगे उसमें car कितना travel करेंगी तो आपके पास velocity है time निकाल लेंगे उपर से और हम निकाल बता देंगे कितना दूर है तो यहां पर देखिए आपके पास मास कितना है 1000 kg दे रखा है फोर्स कितना लग रहा है 3000 न्यूटन लग रहा है तो फोर्स वाला जो फोर्मुला था हमने अप्लाई कर लिए देखिए आपका इनिशल वैलोस्टी कितनी है मतलब वह गरे कि फ्रों एद वैलोस्टी ओफ 39 मिटर पर सेकंड तो हम ने माल लिया कि यूं जो है वह आपकी इनिशल जो वैलोस्टी वह 30 मिटर पर सेकंड है और फाइनल है वो जीरो और एडरेशन क्या है मतलब आपका इसा एलेशन कितना है थ्री मीटर पार सेंटिमीटर स्केयर है तो यह फॉर्मला अपलाए कि हमने वी मतलब यह आप करते हो यू इज इक्वल टू वी पला वी इस इक्वल टू यू माइनस में एफ टी तो इसमें सभी वैल्यू जाल दी तो आपके पास टी की वैल्यू कितने आगी 10 सेकेंड आगी तो हमें टाइम पूछ रहा था कि कितने देर में स्टॉप हो जाएग इस वैलस्टिक के साथ का अब हमें डिस्टंस निकाने थी तो इस्टंस का फोर्मला यह आपास है जब आपके पास इनिश देशिन की वैल्यू डाली थी और निकाले थी और यह आपने टीज कर डाल दिया तो यह सोल करके आपके पास ऐसे जो था वह कितना आगया कि वन फिफ्टी मीटर की इतने देर में आपकी जो कार है उसने वन फिफ्टी मीटर दिस्टंस को टावल किया ओके थैंक्यू है